हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे बीए के सेकंड चैप्टर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बुक है, फिफ्थ सेमेस्टर है और सेकंड चैप्टर है। और इसका जो सेकंड चैप्टर का नाम है वो है अठारह सौ बयासी से स्थानीय शासन का विकास। कि अठारह सौ बयासी से बयासी से जो स्थानीय शासन है, स्थानीय शासन हमने जैसे कि समझा था, जो कोई स्थान है, ग्रामीण इलाका या शहरी इलाका, उसका सीमित जो क्षेत्र है, वहाँ पे जो लोग रह रहे हैं उन्हीं के द्वारा जो शासन होता है उसको स्थानीय शासन कहते हैं। तो इसका जो विकास कैसे हुआ अठारह सौ बयासी से, हम वो पढ़ने वाले हैं। और ये जो चैप्टर है बहुत छोटा और इम्पोर्टेंट चैप्टर है, क्वेश्चन से स्टार्ट होता है, हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। फर्स्ट, भारत में स्थानीय सरकार के सन अठारह सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक के इतिहास का वर्णन करें। हमने जो है स्थानीय जितनी भी सरकारें होती हैं उनके बारे में, उनका इतिहास के बारे में लिखना है, अठारह सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक का विकास। ओके, और ये 2007 में आ रखा है क्वेश्चन, सेम इसको दूसरी लाइन में लिखी है, स्वतंत्रता के बाद भारत में स्थानीय सरकार के विकास का वर्णन करो। तो क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, आंसर जो रहेगा वो सेम रहेगा। अब हम आंसर से स्टार्ट करते हैं। भारत में स्थानीय स्वशासन से संबंधित संस्थाएँ प्राचीन काल से ही विद्यमान हैं। जो भारत में स्थानीय स्वशासन है ना, वो जो प्राचीन काल है वहीं से चलती आ रही है। विश्व में भारत ही एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पर गांव में स्वशासन की सबसे लंबी प्रथा विद्यमान रही है। अगर हम पूरे विश्व की बात करें तो भारत ही एक ऐसा देश बताया जाता है जहाँ पे स्वशासन की जो प्रथा है वह लंबे समय से चली आ रही है। भारत में स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं की जड़ें ईसा से तीन हज़ार वर्ष पूर्व सिंधु घाटी की सभ्यता में देखने को मिलती है। सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित हमें ऐसे प्रमाण मिले हैं जिनसे पता चलता है कि उस काल में नगरों की सफाई, रोशनी, सड़कों, गंदे पानी के निकास के लिए नालियाँ आदि की सुंदर व्यवस्था तथा गृह निर्माण करते समय घर की समुचित आवश्यकताओं पर विशेष ध्यान दिया जाता था। स्थानीय स्वशासन में गांव को शासन की धुरी माना जाता था। प्राचीन कालीन ग्रंथों से हमें स्थानीय स्वशासन संबंधी संस्थाओं के बारे में जानकारी मिलती है। यह संस्थाएं पंचायतों के रूप में थी और उन्हें स्थानीय स्वशासन की ग्रामीण सरकार कहा जाता था। ठीक है, तो बहुत ही इजी लैंग्वेज में दे रखी है कि जो संस्थाएं प्राचीन काल से चलती आ रही थी और ये संस्थाएं जो है पंचायतों के रूप में हुआ करती थी, जिसे कि ग्रामीण सरकार कहा जाता था। ये जो संस्थाएं थी अपने काफ़ी मामलों में स्वतंत्र थी और अपने क्षेत्र प्रशासकीय तथा न्यायिक कार्यों का संचालन करती थी।
ओके, भारत के सामाजिक, आर्थिक, भौतिक और धार्मिक राजनीतिक जीवन में परिवर्तन आया, किंतु स्थानीय शासन की संस्थाएँ अपना अस्तित्व एवं महत्व बनाए रही। वी वेंकट राव ने इस संदर्भ में उचित ही कहा है कि पीढ़ी के बाद पीढ़ी आती गई, वंशों की पराजय होती रही, बहुत से आक्रमण हुए तथा अनेकों बार भारत के मानचित्र में परिवर्तन हुए, परंतु स्थानीय शासन जीवित रहा। यहाँ पे यही बताया गया है कि काफ़ी कुछ बदलाव हुए, पीढ़ी के बाद पीढ़ी आती गई, लेकिन जो स्थानीय शासन है वो जीवित रहा, मतलब चलता रहा चलता रहा। प्राचीन भारत में ग्रामीण स्थानीय स्वशासन के विषय में सर चार्ल्स मेटकॉफ ने 1830 में लिखा है कि जहाँ कुछ नहीं टिकता वहाँ वे टिके रहते हैं। एक के बाद एक राजवंश का पतन होता रहा है, एक क्रांति के बाद दूसरी क्रांति आ रही है। हिंदू, पठान, मुगल, मराठा, सिख और अंग्रेज सभी बारी बारी से अपना अपना स्वामित्व स्थापित करते रहे हैं, किंतु ग्राम समाज ज्यों के तो बने रहे हैं। ठीक है, तो यहीं पे, यहाँ पे यही कहा रखा है, कहा गया है कि जो राज राजवंशों का पतन हुआ है, क्रांति के बाद दूसरी क्रांति आई है, लेकिन जो स्थानीय शासन है वो अभी भी बने हुए हैं। जो ग्राम समाज जो ग्राम समाज है वो अभी भी जैसे कि वैसे ही है। ठीक है, अब यहाँ पे हम पढ़ेंगे हिंदू काल में स्थानीय शासन कैसा था। भारत में मौर्यों का शासन काल सर्वाधिकार संपन्न राजाओं का काल था, लेकिन इन राजाओं की कार्यप्रणाली राजतांत्रिक थी। इस काल में स्थानीय शासन की संस्थाओं को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था। यूनानी विचारकों ने इस तथ्य का उल्लेख किया है कि सिकंदर के आक्रमण के समय पंजाब में 2000 से अधिक स्थानीय शासन की संस्थाएँ थीं, जिसके कारण मौर्य साम्राज्य को सफलता प्राप्त हुई। प्राचीन भारतीय चिंतक कौटिल्य द्वारा रचित अर्थशास्त्र से भी हमें जानकारी प्राप्त होती है कि राज्य स्थानीय स्वशासन की ग्रामीण संस्थाओं के कार्य में बहुत कम हस्तक्षेप करता था। अपने अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने नगरों की समस्याओं के बारे में भी वर्णन किया है और इसके संबंध में उसने एक नगर नियोजन की योजना को भी तैयार किया था। कौटिल्य के अनुसार नगर का मुखिया नागरिक या नगराध्यक्ष कहलाता था। नगराध्यक्ष के अधीन गोप तथा स्थानिक हुआ करते थे। गोप पाँच से दस ग्रामों का प्रधान होता था और ग्राम के प्रधान को ग्रामिक कहा जाता था। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है कि ग्राम के प्रधान को क्या कहा जाता है, तो आपको कहना है ग्रामिक। स्थानिक गोपों पर शासन करते थे जो देश के एक चौथाई भाग पर शासन करते थे। गोप की प्रधानता में स्थानीय स्वशासन की संस्था अपने क्षेत्र में स्वास्थ्य, सफाई आदि पर विशेष ध्यान देती थी। तत्कालीन महानगरों के पाटलिपुत्र, उज्जैन, तक्षशिला, पुरुषपुर आदि प्रमुख थे, जिनकी नगर योजना की भव्यता के दर्शन हम आज भी खंडरों के रूप में कर सकते हैं।
ये पहला था पॉइंट। अब दूसरा पॉइंट हमने देखना है मुस्लिम काल में स्थानीय शासन। पहले हमने हिंदू काल में देखा था, अब हम देखेंगे मुस्लिम काल में स्थानीय शासन। तो मुस्लिम शासकों ने राजपूतों को हराकर अपनी सत्ता स्थापित की। मुस्लिम शासक भारत में लुटेरों के रूप में आए, जिनका उद्देश्य भारत में विजय, यश और धन प्राप्त करना और अपने धर्म का प्रचार करना था। धीरे धीरे आक्रमणकारी यहाँ के शासक बन गए। अपनी शासन व्यवस्था को बनाए रखने तथा इसे मजबूत बनाने के लिए उन्होंने प्रत्येक स्तर पर शासन में परिवर्तन किए, परंतु स्थानीय संस्थाओं का वही रूप विद्यमान रहा। मुगल काल में भी गाँव को अपने कार्य प्राचीन पद्धति के अनुसार करने की छूट थी। इस काल में भी गाँव ही स्वायत्त शासन के महत्वपूर्ण अंग थे। छोटे बड़े नगरों में कुशल प्रशासन और पुलिस का प्रबंध था। पुलिस व नागरिक नागरिक प्रशासन का मुखिया कोतवाल कहलाता था। तो पूछ सकते हैं आपसे कोतवाल क्या होता है, आपको बताना है। पुलिस व नागरिक प्रशासन का जो मुखिया होता है उसको क्या कहते हैं? कोतवाल। मुगल सम्राट अकबर के दरबारी कवि और उसके मित्र अबुल फजल ने आईने ए अकबरी में कोतवाल के कार्यों का वर्णन किया है। मुस्लिम शासनकाल स्थानीय शासन अर्ध स्वायत्त इकाई नहीं था, बल्कि केंद्रीय सरकार का आज्ञा पालक था। इस काल में स्थानीय शासन का स्वरूप केंद्रीकृत हो गया। अब हम पढ़ेंगे ब्रिटिश काल में स्थानीय शासन। पहले हमने हिंदू काल में पढ़ा था, फिर मुस्लिम काल में, अब हम पढ़ेंगे ब्रिटिश काल में स्थानीय शासन कैसा था। मुगल काल के बाद भारत में ब्रिटिश काल आरंभ होता है। भारत में स्थानीय स्वशासन की वर्तमान संरचना और कार्य प्रणाली मूलतः ब्रिटिश सरकार की ही then है। Are we Jathar के सटीक शब्दों में ब्रिटिश प्रशासक सरकार के अत्यधिक केंद्रीकृत कार्य का परिणामस्वरूप अत्यधिक भार से सवे राहत पाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अपनी सुविधा के लिए उच्च स्तर पर स्थानीय शासन की स्थापना करने के विषय में सोचा। भारत में ब्रिटिश शासनकाल के दौरान हुए विकास को निम्नलिखित भागों में बांटा जा सकता है। जब ब्रिटिश काल में स्थानीय शासन था उसको पाँच चरण में बांटे गए थे। पहला चरण था 1687 से 1882 तक, दूसरा था 1882 से 1919 तक, तीसरा था 1990 से 1937, फोर्थ था 1937 से 1947, फिफ्थ था 1947 से अब तक जो चलता आ रहा है। तो हम प्रथम चरण में देखते हैं क्या हुआ है। प्रथम चरण जो स्टार्ट होता है 1687 से 1882 तक। अंग्रेजों ने भारत में स्थानीय शासन की दिशा में पहला कदम कब उठाया था? 1687 में उठाया था। 1687 में ब्रिटिश सम्राट ने एक नगर पालिका अधिनियम द्वारा मद्रास में एक नगर निगम की स्थापना की थी। इस निगम को अनेक लोक सेवाओं के लिए उत्तरदायी ठहराया गया। नगर निगम के कर्मचारियों तथा स्कूल के अध्यापकों का वेतन देने के लिए कर लगाने की शक्ति इस निगम को दे दी गई। मद्रास के बाद कलकत्ता व बम्बई में भी नगर निगम स्थापित किए गए। 1793 में पारित चार्टर एक्ट द्वारा तीनों नगर निगमों बम्बई, कलकत्ता और मद्रास में नगर निगम से संबंधित प्रशासनिक कार्य देखने व शांति स्थापना के लिए न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई। 1813 में भारत के कुछ अन्य नगरों में भी वार्ड समितियाँ स्थापित की गई। 1850 में एक अधिनियम द्वारा नगरों में सार्वजनिक स्वास्थ्य एवं सुविधा के लिए बेहतर स्वास्थ्य करने के लिए स्थानीय समितियों की स्थापना की गई थी। भारत में स्थानीय स्वशासन के क्षेत्र में महत्वपूर्ण परिवर्तन 1870 में आया, जब लॉर्ड मेयो ने एक प्रस्ताव द्वारा स्थानीय क्षेत्र में स्वायत्त शासन लागू करने पर बल दिया। इस अधिनियम द्वारा स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं का गठन चुनाव द्वारा किए जाने की व्यवस्था की गई और स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं के अधिकार क्षेत्र में भी विस्तार हुआ। प्रस्ताव की भाषा में यदि इस प्रस्ताव को पूरी निष्ठा के साथ लागू किया जाए तो इससे स्वशासन का विकास करने और नागरिक संस्थाओं को मजबूत बनाने और भारतीय तथा यूरोपीय लोगों को प्रशासनिक मामलों के साथ पहले से ही कहीं अधिक सीमा तक संबंध करने का अवसर मिलेगा। तो ये पहले चरण में था, बाकी यहाँ से यहाँ तक आप पढ़ लेना, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम पढ़ने जाएंगे दूसरा चरण कब से स्टार्ट हुआ था, अठारह सौ बयासी से उन्नीस सौ उन्नीस तक। इसमें चरण में क्या था, अठारह सौ बयासी से पूर्व स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं ने कोई विशेष प्रगति नहीं की थी। इसका उद्देश्य केवल मात्र प्रशासन में सुधार व स्थानीय शासनों के लिए अंततः अठारह सौ बयासी से पूर्व के समय में स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं के कार्यों में कोई क्रांतिकारी परिवर्तन नहीं आ सका। इसलिए 18 मई अठारह सौ बयासी को भारत के वायसराय लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन के संबंध में एक ऐतिहासिक प्रस्ताव रखा। इस प्रस्ताव में भारत के स्थानीय स्वशासन की नीतियों का वर्णन था और इस प्रस्ताव के बाद स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं के कार्यों में काफ़ी परिवर्तन आना था। यह प्रस्ताव स्थानीय सरकार का आधार बना तथा लॉर्ड रिपन के इस कार्य से उसे भारतीय स्थानीय स्वशासन का पिता माना जाने लगा। लॉर्ड रिपन द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव में कुछ सुझाव निम्नलिखित है। जब लॉर्ड रिपन आए, उन्होंने कुछ स्थानीय स्वशासन में सुधार लाया, परिवर्तन लाए, ठीक है, तो उनको क्या कहा जाने लगा, father of local self government in India. ये प्रस्ताव कुछ इस प्रकार से हैं। पहला देखते हैं, पहले प्रस्ताव में ये सुझाव दिया गया कि स्थानीय स्वशासन के द्वारा लोगों में राजनीतिक शिक्षा का प्रसार करना चाहिए। इसके द्वारा ही लोगों में राज्य प्रशासन के प्रति लगाव पैदा किया जा सकता है।
संपूर्ण भारत में स्वायत्त शासन संस्थाओं की व्यवस्था की जानी चाहिए और इन संस्थाओं को अपने क्षेत्र में निश्चित उत्तरदायित्व तथा कुछ स्वतंत्र आर्थिक साधन सौंप देना चाहिए। स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं को ग्रामीण स्तर पर भी अपनाया जाएगा। स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं में गैर सरकारी लोगों का बहुमत होना चाहिए ताकि इसे अधिक लोकतांत्रिक बनाया जा सके। स्थानीय स्वशासन से संबंधित कर्मचारियों पर इन संस्थाओं का पूर्ण नियंत्रण होना चाहिए ताकि वह कर्मचारी लोगों की इच्छाओं के अनुसार कार्य कर सकें। इन स्थानीय संस्थाओं का सभापति या अध्यक्ष गैर सरकारी लोगों को ही बनाया जाना चाहिए। अधिकारियों को जनता के सेवक के रूप में काम करना चाहिए, न कि स्वामी के रूप में। इन अधिकारियों पर सरकार का सीमित नियंत्रण होगा। गैर सरकारी सदस्यों को स्थानीय सेवा कार्य के सम्मान के रूप में उन्हें सामाजिक प्रतिष्ठा या उपाधियाँ जैसे कि राय साहब, राय बहादुर आदि देनी चाहिए ताकि वे सामाजिक कार्य करते समय हिचकिचाहट महसूस न करें। इन संस्थाओं को सीमित आर्थिक स्वतंत्रता प्रदान करनी चाहिए ताकि वे अपने वित्तीय कार्य खुद कर सके। उन्हें अपने क्षेत्र में सीमित कर लगाने का अधिकार भी होना चाहिए। प्रस्ताव में दिए गए सुझावों का क्रियान्वयन स्थानीय शासन की वित्तीय दशा के अनुकूल होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो दस प्रस्ताव है ये पढ़ लेना, किसने दिया था? लॉर्ड रिपन ने दिया था, जिसको क्या कहा जाता है? फादर ऑफ सेल्फ गवर्नमेंट, स्थानीय स्वशासन का पिता। तीसरा चरण हम देखते हैं, तीसरे चरण में क्या है? 1919 से भारत में राष्ट्रवादी भावनाएँ बलवती होती जा रही थी। उग्र राष्ट्रवादी शासन में अधिक से अधिक सुधारों की मांग कर रहे थे। इस अवधि में भारतीय स्थानीय शासन के विकास का वर्णन इस प्रकार किया जा सकता है। तो विकेंद्रीकरण पर शाही आयोग, ये पढ़ लेना आप, ठीक है, ये है। और इस प्रस्ताव में जो पॉइंट है सुधार के लिए, शहरी संस्थाओं के सुधार के लिए, ये पॉइंट आप पढ़ सकते हैं। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये तीसरा चरण था। चौथा चरण देखते हैं हम। ये है हमारा चौथा चरण, भारत सरकार अधिनियम 1935। चौथा चरण जो शुरू हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। भारत सरकार अधिनियम 1935 के बाद में प्रांतीय स्वायत्तता की स्थापना के लिए उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव हुए। इस अधिनियम के द्वारा लोकतांत्रिकरण की प्रक्रिया और प्रशासन में अधिक सुधार किया गया। 1919 के अधिनियम द्वारा स्थापित द्वैत शासन प्रणाली को हटा दिया गया। इस अधिनियम के द्वारा स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं के विकास में अधिक गति आई। स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं को प्रांतीय विषय में शामिल किया गया। भारत के सभी प्रांतों में स्थानीय स्वशासन की स्थापना के संबंध में कानून पास कर दिए गए, परंतु 1939 में द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हो गया और कई प्रांतों में गठित कांग्रेस मंडलों ने त्यागपत्र दे दिया।
जिसके कारण स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं के विकास के संबंध में बनाई गई योजना मात्र कागजी बनकर रह गई। 1935 के अधिनियम द्वारा दी गई सुविधाओं कुछ समय तक ही लागू रही और गवर्नरों ने अपने अपने प्रांतों का संपूर्ण शासन प्रबंध संभाल लिया। फिर भी इस काल में स्थानीय स्वशासन के संबंध में काफ़ी सुधार किए गए थे, जिनमें प्रांतों में विधानमंडल व कार्यपालिका संबंधी कार्यों को अलग अलग कर दिया गया। स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं के अधिकारियों की शक्ति व कार्य बढ़ाए गए, मताधिकार को और विस्तृत किया गया। पांचवा चरण देखते हैं 1947 से अब तक। अंग्रेजों ने भारत में यद्यपि स्थानीय स्वशासन से संबंधित कई अधिनियम व प्रस्ताव पास किए, परंतु वह उन्हें कार्य रूप दिए बिना ही उन्नीस में भारत से चले गए थे। ठीक है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ और 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू किया गया, जिसमें भारत को प्रभुत्व संपन्न प्रजातंत्रीय गणराज्य घोषित किया गया। भारत में स्थानीय स्वशासन का आरंभ यद्यपि अठारह सौ बयासी में हुआ, परंतु इसमें तेजी स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद ही आई। 1948 में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री की अध्यक्षता में स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं को प्रांतीय मंत्रियों की एक बैठक हुई, जिसमें भारतीय प्रजातंत्र की सफलता के लिए स्थानीय स्तर पर स्वशासित संस्थाएँ स्थापित करने पर विचार किया गया। संविधान की धारा 40 में व्यवस्था की गई राज्य ग्रामीण स्तर पर स्वशासन की संस्थाओं को संगठित करने के लिए विशेष कदम उठाएगा और इतनी शक्तियाँ तथा अधिकार देगा ताकि वे अपने कार्य के योग्य बन सके। इसके अलावा संविधान की धारा दो सौ छियालीस में राज्य विधानसभाओं को यह शक्ति दी गई कि वे स्थानीय शासन के संबंध में किसी भी विषय पर कानून बना सकती हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद स्थानीय शासन राज्य सरकार द्वारा नियंत्रित होते हुए भी अपनी अलग अलग अस्तित्व स्थापित कर चुका है और यह देश के उत्तरदायी शासन प्रणाली का महत्वपूर्ण अंग है। भारत में स्थानीय स्वशासन के क्षेत्रों को दो भागों में, एक ग्रामीण और एक शहरी में बांटा गया है। शहरी स्वशासन की संस्थाओं को नगर पालिका कहा जाता है, जिसके तीन भाग हैं: नगर निगम, नगर परिषद व नगर पालिका। इस आधार पर ही ग्रामीण स्वशासन की संस्थाओं के लिए भी मंत्री स्तरीय प्रशासन को लागू किया गया है, जिसे पंचायती राज कहा जाता है। पंचायती राज के तीन स्तर जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम पंचायत है। गाँव को स्थानीय स्वशासन की सबसे छोटी इकाई स्वीकार किया गया है। पंचायती राज की स्थापना के संबंध में गांधी जी ने कहा था, इसके द्वारा लोग अपने गाँव को उन्नत तथा आत्मनिर्भर बना सकेंगे। इसके द्वारा लोगों को अपने मामलों में प्रशासन तथा अपने इलाके का विकास खुद करने की शक्ति प्राप्त होगी। इससे गाँव के लोग आत्मनिर्भर तथा आत्मविश्वासी बन जाएँगे। इस क्रांति में गाँव की शक्ति बढ़ेगी और ग्रामवासियों को नया जीवन मिलेगा और इन्हीं से भारत का निर्माण होगा। पंचायती राज के त्रिसूत्रीय ढांचे की स्थापना संबंधी सिफारिशें बलवंत राय मेहता समिति ने की थी। जनवरी 1958 में राष्ट्रीय विकास परिषद ने लोकतंत्रात्मक वित्त केंद्रीकरण संबंधी इन सिफारिशों का समर्थन किया। तीसरी पंचवर्षीय योजना के अधीन शहरी प्रशासन ने संबंधित स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं को मजबूती प्रदान की व्यवस्था की गई। ठीक है, स्थानीय स्वशासन के अंतर्गत ग्रामीण स्तर पर पंचायती राज संस्थाओं की व्यवस्था सर्वप्रथम अक्टूबर 1959 में राजस्थान में की गई। इसके बाद धीरे धीरे सभी राज्यों ने इन संस्थाओं को अपना लिया। चौथी पंचवर्षीय योजना में वित्तीय साधनों की वृद्धि करने के बारे में ग्रामीण शहरी संबंध समिति व स्थानीय स्वशासन की मंत्रियों की परिषद की बैठक में की गई सिफारिशों से यह आशा की गई कि राज्य सरकार स्थानीय संस्थाओं के साधनों में वृद्धि करने के लिए हर संभव प्रयत्न करेगी। परंतु दुख का विषय यह थी कि स्थानीय स्वशासन के विकास से संबंधित गठित की गई अनेक समितियों की सिफारिशों के बावजूद इन संस्थानीय स्वशासन की संस्थाओं को पर्याप्त मात्रा में वित्तीय संसाधन उपलब्ध नहीं करवाए गए, जिसके कारण यह अपने विकास संबंधी उद्देश्य को पूरा करने में असफल रही है। केंद्र सरकार स्थानीय स्वशासन के विकास की विभिन्न योजनाओं की सफलता के लिए अनुदान राशि प्रदान करती है, फिर भी यह राशि प्राप्त नहीं है। वित्तीय क्षेत्र में स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं की स्थिति काफ़ी शोचनीय है। इन स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं की प्रशासकीय वित्तीय स्थिति में सुधार के लिए भारत सरकार ने सेवेंटी थ्रीवें सेवेंटी फोरवें संविधान संशोधनों द्वारा ग्रामीण स्तर पर पंचायती राज को और शहरी स्तर पर नगरपालिका को संवैधानिक मान्यता प्रदान की है। दिसंबर 1992 में पारित इन दोनों संशोधनों द्वारा स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं को काफ़ी शक्तियाँ प्रदान की गई है। इन संस्थाओं पर से सरकारी नियंत्रण को कम किया गया है। इन संस्थाओं को अपनी वित्तीय हालत सुधारने की दिशा में कुछ अधिकार दिए गए हैं, जिनके अधीन ये संस्था अपने अधिकार क्षेत्र में कुछ कर लगा सकती है और उन्हें वसूल कर सकती है और इन्हें स्वयं ही खर्च कर सकती है। इन संशोधन द्वारा स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं को वित्तीय हालत में सुधार होने के अनेक चिन्ह दिखाई देते हैं। इन संशोधनों के द्वारा पूरे भारत में स्थानीय स्वशासन के संबंध में एकरूपता स्थापित करने का प्रयत्न किया गया है। स्थानीय स्वशासन के ग्रामीण विकास को ध्यान में रखते हुए ग्रामीण स्थानीय शासन व शहरी स्थानीय शासन को स्वतंत्रता के बाद अलग अलग कर दिया गया था। इन दोनों संशोधनों के पास होने से स्थानीय स्वशासन की संस्था में विकास के अच्छे चिन्ह दिखाई देते हैं। भारत सरकार का इस दिशा में कृत संकल्प है। ठीक है, तो हमने ये पढ़ा है विकास के बारे में, पांच चरण के बारे में, तो आप ये अच्छे से करके जाना। और इसका जो दूसरा क्वेश्चन है स्थानीय एवं स्थानीय एवं स्वशासन से संबंधित लॉर्ड रिपन के प्रस्तावों को आलोचनात्मक वर्णन करें, तो हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। बस इस चैप्टर में ये दो ही क्वेश्चन थे, ठीक है, और फिर थर्ड चैप्टर आ जाएगा हमारा, बहुत अच्छा चैप्टर है। होप्स आपको क्लियर है, कोई कंसर्न कोई डाउट आता है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। वीडियो अच्छी लगी है लाइक कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.